हेलो गाइस, चलिए जल्दी जल्दी स्टार्ट कर लेते हैं आज का टेक न्यूज़। दोस्तों आज भी काफ़ी सारा इंटरेस्टिंग न्यूज़ है, तो इस वीडियो को ज़रूर से अंत तक देखिएगा। और चलिए वीडियो के सबसे पहले कर लेते हैं लास्ट पोल का रिजल्ट। लास्ट पोल पे मैंने आपसे पूछा था कि अगर आप कोई ऑपरेटर चूज़ करते हो तो वहाँ पे क्या ऐसा चीज़ है जो सबसे आपके लिए इंपॉर्टेंट है ऑपरेटर चूज़ करने के वक्त। तो वहाँ पे 10% लोगों ने कहा कि अच्छा वॉइस क्वालिटी, 67% लोगों ने कहा डेटा स्पीड और 23% लोगों ने कहा कम प्राइस। तो अच्छा वॉइस क्वालिटी से भी ज़्यादा लोग कम प्राइस को प्रायोरिटी देते हैं। आज का जो पोल है जो आपको कम्युनिटी पेज में मिल जाएगा कि बीएसएनएल का जैसे ही 4G launch होता है, लग रहा है काफ़ी जल्दी हो जाएगा, अगर होता है तो क्या आप बीएसएनएल का 4G SIM card try करना चाहोगे? ज़रूर से वहाँ पे वोट करके बताइएगा। सबसे पहला आ, हम ले लेते हैं कि स्टार कमेंटेटर कौन है। लास्ट वीडियो के स्टार कमेंटर है Anees Mansoori ji. Anees ji, thank you so much for your lovely and constructive comment. सबसे पहला न्यूज़ निकल के आता है व्हाट्सएप की तरफ से। अगर आप व्हाट्सएप यूज़ करते हो, I hope आप यूज़ करते हो, तो वहाँ पे आपको इतना दिन के अंदर एक नोटिफिकेशन तो आ ही गया होगा व्हाट्सएप की तरफ से कि टर्म्स एंड कंडीशन को अपडेट किया जा रहा है, या तो आपको इसी वक्त उसको एग्री करना होगा या फिर not now का ऑप्शन आपको वहाँ पे देखने को मिलेगा। ये एट्थ ऑफ फरवरी 2021 से पहले आपको अग्री करना पड़ेगा, क्योंकि व्हाट्सएप ने अपना जो टोटल टर्म्स एंड कंडीशन है, यानी आपका जो डेटा है, चैट है, उसको कैसे स्टोर किया जाएगा, कितना डेटा शेयर किया जाएगा, इसके ऊपर काफ़ी चेंजेस व्हाट्सएप ने लाया है। और अगर एट्थ ऑफ फरवरी के अंदर अगर आप उसको एक्सेप्ट नहीं करते हो तो आप उसके बाद व्हाट्सएप यूज़ नहीं कर पाओगे। तो अगर आपको लगता है कि व्हाट्सएप का ये जो टोटल इस टेक न्यूज़ के अंदर बताना डिफिकल्ट है, अगर एक डेडिकेटेड वीडियो 10 मिनट 12 मिनट अगर आप चाहते हो जहां पे मैं क्या टर्म्स एंड कंडीशन चेंज हुआ है उसको पूरा एक्सप्लेन करूं, क्या आपको करना चाहिए नहीं करना चाहिए, वो सारा चीज़ें मैं आपको बताऊं, तो ज़रूर कमेंट्स में मेंशन कीजिएगा। अगर अच्छा खासा कमेंट आता है तो डेफिनेटली वो वीडियो आपको कल दोपहर के अंदर मैं दे दूंगा। अगला अपडेट निकल के आता है सैमसंग की तरफ से। सैमसंग ने काफ़ी सारा टीवीज लॉन्च कर दिया है, जैसे Neo QLED TV, micro LED TV, frame TV. Frame TV के बारे में आपको पता ही होगा कि ऐसा एक टीवी है जो अगर आप दीवार पे टांग दोगे और वहाँ पे एक पिक्चर अगर आप प्ले करोगे तो आपको लगेगा कि एक पेंटिंग लगा हुआ है, इतना अच्छा उसका क्वालिटी है और उसी तरह से उसको बनाया गया है। उसके साथ आपका जो Neo QLED TVs है वो आपका एट के और फोर के दो वेरिएंट में आपको मिलेगा। और MicroLED जो टीवीज़ है उसका दो वेरिएंट, एक आपका 110 इंच का और एक 99 इंच का मिलेगा। टीवी काफ़ी अच्छा है, सैमसंग का पैनल्स भी काफ़ी अच्छा है और I am sure ये सारा टीवी इस साल में यानी 2021 में काफ़ी धमाका करने वाला है। अगला अपडेट निकल के आता है एयरटेल की तरफ से। एयरटेल और वोडाफोन आइडिया ने AGR को लेकर डेफिनेटली आपको पता होगा कि एकदम कंपनी बंद होने जैसा हो गया था। उसके बाद अभी आ, उनको 10 साल का टाइम दिया गया है उसको पेमेंट करने के लिए। लेकिन अभी एयरटेल, इसके पहले भी एयरटेल ने आ, सुप्रीम कोर्ट में कहा था जब वो केस चल रहा था एजीआर पेमेंट के बारे में कि इसको रिकैलकुलेट किया जाए, लेकिन अभी एयरटेल ने वहाँ पे एरिथमेटिकल वहाँ पे उन्होंने फॉल्ट निकाला है, जिस तरह से आपका एजीआर को काउंट किया गया है कि कुछ पेमेंट हो जाने के बाद भी उसको रखा गया है, कुछ चीज़ को डबल टाइम वहाँ पे पकड़ा गया है, तो वो सारा चीज़ें उन्होंने पॉइंट करके तीन बड़े-बड़े वहाँ पे मिस्टेक्स है जिसको पॉइंट करके उन्होंने फिर से सुप्रीम कोर्ट में एक प्ली किया है कि ये जो एजीआर अमाउंट है उसको रिकैलकुलेट किया जाए, जिससे वो और भी घट जाएगा जो एयरटेल कहता है। एंड डेफिनेटली ये तो अभी प्ली किया गया है, इसके बाद क्या होगा ये तो देखना पड़ेगा। लेकिन मुझे जो लगता है कि वोडाफोन आइडिया या फिर वी भी एयरटेल को फॉलो करेगा और वो भी एक प्ली ज़रूर करेगा। अगला अपडेट निकल के आता है वन प्लस की तरफ से। OnePlus eight eight T जो आपका स्मार्टफोन है वहाँ पे ऑक्सीजन ओएस का एक अपडेट आया था कुछ ही दिन पहले, लेकिन वो अपडेट आने के बाद कुछ you know गड़बड़ सा हो गया, उसके बाद फिर से अपडेट देना पड़ा है जो है eleven dot zero dot six dot eight, major कुछ फिक्सेस के साथ इसको दिया जा रहा है। क्या है यहाँ पे issues with wifi connection drop के साथ आपका आ रहा था। गैलरीज में अगर इमेजेस है लेकिन फिर भी वो शो नहीं हो रहा था, उसका एक प्रॉब्लम था। स्टेबिलिटी, कॉल का जो स्टेबिलिटी है उसको यहाँ पे इंक्रीज किया गया है। एंड uh, जो नाइटस्केप में पिक्चर लिया जा रहा है उसको और भी ऑप्टिमाइज किया गया है और वीडियो प्लेबैक में there was some kind of issue, उसको भी फिक्स करके फिर से ये नया OTA update दिया गया है। तो अगर आपके पास OnePlus 8T है तो नया अपडेट बहुत ही जल्द आपको मिल जाएगा। अगला अपडेट निकल के आता है Xiaomi की तरफ से। Xiaomi ने अपने टीवी के जो प्राइसेस है उसको बढ़ा दिया है। Xiaomi के टीवीज मुझे पर्सनली काफ़ी अच्छा लगता है क्योंकि Xiaomi brand की तरफ से आ रहा है तो उसका एक भरोसा है। सेकंड ऑफ ऑल जो टीवी के क्वालिटीज़ है वो भी काफ़ी अच्छा है और प्राइस सबसे अच्छा, एकदम किलर प्राइस में टीवीज अवेलेबल है या फिर था हो गया है, क्योंकि Xiaomi ने अपने टीवी के प्राइसेस को बढ़ा दिया है। क्या किया है, Mi TV 4A Pro का जो 32 इंच वाला टीवी है उसका 13,999 प्राइस को बढ़ा के 14,999 कर दिया है। Mi TV 4A Horizon Edition 32 inch का जो है वो 14,999 के जगह पे अभी 15,999 रुपया में मिलेगा। Mi TV 4A Horizon Edition 43 inch वाला जो टीवी है जो 23,499 रुपया में अवेलेबल था वो अभी 25,999 रुपया में आपको मिलेगा। Mi TV 4A का 43 इंच वाला जो टीवी है जिसका 22,499 प्राइस था वो अभी 24,999 रुपया आपका हो गया है। Mi TV 4X 43 inch वाला जो टीवी है जिसका प्राइस था 25,999 वो अभी बढ़ के 28,999, ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट तीन हज़ार रुपया बढ़ गया है स्ट्रेट। और 50 इंच का जो Mi TV 4X है उसका 31,999 के जगह पे 34,999 हुआ है। और Mi TV 4X का जो 55 इंच वाला वेरिएंट है उसका प्राइस 36,999 से 39,999 हुआ है। तो अभी भी इसके ऊपर ये आपका एक वेबसाइट से आपका पता चला है, लेकिन Xiaomi ने इसके ऊपर कोई ऑफिशियल स्टेटमेंट नहीं दिया है कि क्यों इस प्राइस को सडनली बढ़ाया गया है। तो अगर खरीदना है तो जल्दी जल्दी खरीदिए, हो सकता है किसी जगह पे आपको पुराने प्राइसेस में मिल जाए। अगला अपडेट निकल के आता है वोडाफोन आइडिया या फिर वी की तरफ से। वोडाफोन आइडिया ने अपना दिल्ली एंड एनसीआर में थ्री जी टू फोर जी आपका जो माइग्रेशन है, स्पेक्ट्रम माइग्रेशन, वो स्टार्ट कर दिया है। यानी थ्री जी को आहिस्ते आहिस्ते बंद किया जाएगा और उसी को यूज़ किया जाएगा फोर जी सिग्नल देने के लिए। अब ये टोटल ऑल जो टावर्स है वहाँ पे काम चालू हो गया है, तो हो सकता है अगले कुछ ही दिनों के अंदर कंप्लीटली थ्री जी दिल्ली और एनसीआर से गायब हो जाएगा। तो अगर आपके पास ऐसा स्मार्टफोन है जहाँ पे सिर्फ टू जी और थ्री जी सपोर्ट होता है, फोर जी नहीं होता है, तो फोर जी स्विच करने का टाइम आ गया है। अब प्राइस बढ़ने का बात किया Xiaomi का, अभी पोको ने प्राइस ड्रॉप कर दिया है अपने स्मार्टफोन का। पोको एम टू और पोको सी थ्री में नया प्राइस उन्होंने इंडिया के लिए दिया है, प्राइस घटा के। कैसे? पोको एम टू का six G B sixty four G B वाला जो वेरिएंट है जिसका प्राइस था दस हज़ार नौ सौ निन्यानवे, उसको नौ हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपया में आपको अभी मिल जाएगा। पोको एम टू का six G B one twenty eight G B वाला जो वेरिएंट है जिसका प्राइस था बारह हज़ार चार सौ निन्यानवे, वो अभी आपको दस हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपया में मिलेगा। और पोको सी सी थ्री का आपका four G B sixty four G B वाला जो वेरिएंट है वो आपका आठ हज़ार नौ सौ निन्यानवे की जगह पे आठ हज़ार चार सौ निन्यानवे रुपया में मिलेगा। अब ये कितना दिन तक आपका प्राइस घट के रहेगा इसके ऊपर कुछ नहीं है, तो अगर आप खरीदने के बारे में सोच रहे हो प्राइस फिर से बढ़ने से पहले आप ले सकते हो। अगला एक अपडेट आ, आता है निकल के Xiaomi की तरफ से। Xiaomi ने अपना Redmi Note 5 Pro जो स्मार्टफोन है, जो काफ़ी पुराना स्मार्टफोन है, ऑलमोस्ट आई थिंक तीन साल पुराना होगा, उसमें MIUI 12 का अपडेट Xiaomi आपका देने वाला है। अब ये क्या एंड्रॉयड 10 के ऊपर आएगा? मुझे नहीं लगता है। मुझे लगता है कि एंड्रॉयड 9 के ऊपर बेस्ड MIUI 12 का अपडेट आएगा, लेकिन अपडेट तो आएगा तो I am sure performance और थोड़ा सा अच्छा होगा, ऑप्टिमाइज होगा। तो अगर आपके पास Xiaomi Redmi Note 5 Pro अगर आप यूज़ करते हो ज़रूर कमेंट्स में लिखिए, काफ़ी काफ़ी पॉपुलर स्मार्टफोन था उस टाइम का। अगला एक बहुत ही बढ़िया अनाउंसमेंट निकल के आता है BSNL के बारे में, क्योंकि BSNL को 4G services का जो आपका स्पेक्ट्रम है वो दे दिया गया है DOT की तरफ से। अब ये आपका अलॉट हुआ है पैन इंडिया, उनको अलॉट किया गया है और ब्लॉक ऑफ 5 मेगाहर्ट्ज आपका वहां पे दिया गया है। 2100 मेगाहर्ट्ज से you know अंदर जो आपका 20 सर्कल के अंदर दिया गया है। मतलब इतना सब कुछ से ज़्यादा ये है कि उनको स्पेक्ट्रम एलोकेट किया कर दिया गया है। अब एक्सपेक्ट हम कर सकते हैं कि कुछ ही महीनों के अंदर हम BSNL की तरफ से 4G देख सकते हैं। पूरे इंडिया में नहीं तो एटलीस्ट 20 सर्कल में तो आपको देखने को ही मिलेगा, जो एक काफ़ी अच्छी बात है। अगर आप BSNL use करते हो या फिर दूसरे ऑपरेटर भी यूज़ करते हो तो BSNL अगर 4G लेके मार्केट में आएगा तो थोड़ा सा तो हलचल होगा, हो सकता है कि प्राइस और कुछ दिनों तक ना बढ़े।
अगला अपडेट निकल के आता है, ये एक काफ़ी मतलब आई थिंक ये पहली बार किसी स्मार्टफोन कंपनी ने ऐसा कुछ किया है, मतलब एकदम मास लेवल पे, ऐसा नहीं कि एकदम डेढ़ लाख दो लाख वाला स्मार्टफोन है वहां पे किया जा रहा है। लावा ने अपना Z सीरीज का स्मार्टफोन लॉन्च किया है, Z one, Z two, Z four, Z six. Specification नहीं बता रहा हूँ, काफ़ी लंबा हो जाएगा वीडियो, लेकिन उसका जो फीचर बहुत अच्छा उन्होंने दिया है कि यहाँ पे आप इसको कस्टमाइज कर सकते हो, यानी दो G B, three G B, four G B, six G B RAM के अंदर कोई भी रैम चूज कर सकते हो। Storage thirty two G B, sixty four G B, one twenty eight G B के अंदर आप चूज कर सकते हो। फर्दर यहाँ पे थर्टीन मेगापिक्सल प्लस दो, दो मेगापिक्सल का एक कैमरा का सेटअप आप ले सकते हो, या फिर तेरह मेगापिक्सल, पाँच मेगापिक्सल और दो मेगापिक्सल का एक कैमरा का सेटअप ले सकते हो। और सेल्फी में आपको दो ऑप्शन मिलेगा, एट मेगापिक्सल और सिक्सटीन मेगापिक्सल। इसके साथ साथ आप फोन का कलर भी अगर आप चाहो तो वो भी चूज कर सकते हो, करके कस्टमाइज स्मार्टफोन आप अपने लिए बना सकते हो, जो मुझे लगा कि काफ़ी एक अच्छा चीज़ है। इसको बाकी सारे ऑपरेटर्स जो है सभी को अपनाना चाहिए एक्सेप्ट एप्पल, क्योंकि एप्पल अगर इसको कस्टमाइज वाई मतलब लेगा तो एक एक आईफोन का दस लाख रुपया प्राइस मांगेगा, पैंट वैंट खोल लेगा पूरा, जो भी है। अगला अपडेट निकल के आता है जियो की तरफ से। जियो एक नया ऑफर दिया है Xiaomi Mi 10i के साथ। क्या ऑफर है यहाँ पे आपको, अगर आप ये, ये फ़ोन खरीदते हो और उसके बाद वहाँ पे अगर आप थ्री हंड्रेड फोर्टी नाइन रुपीज़ का रिचार्ज करवाते हो, पहला रिचार्ज अगर थ्री हंड्रेड फोर्टी नाइन रुपीज़ का होता है तो वहाँ पे आपको कैशबैक मिलेगा तीन हज़ार रुपया का। कैसे? पुराना वाला सिस्टम है, सेवेंटी फाइव रुपीज़ का चालीस वाउचर आपको मिल जाएगा जो आप नेक्स्ट रिचार्जेस में यूज़ कर सकते हो। और उसके साथ दस हज़ार रुपया का आपको यहाँ पे वाउचर्स मिलेगा। मिंत्रा, मेडलाइफ, लेंसकार्ट और बाकी सारे जो ब्रांड्स हैं वहाँ की तरफ से आपको डिस्काउंट वाउचर्स ये सब कुछ मिलेगा। तो अगर आप ये फ़ोन खरीदते हो और उसके बाद अगर आप जियो सिम लेते हो तो थ्री फोर्टी नाइन का ही रिचार्ज करवा लेना, एटलीस्ट कुछ तो बेनिफिट मिल जाएगा फ्यूचर के लिए। और, और एक बड़ा न्यूज़ निकल के आता है पबजी लवर्स के लिए मेरी तरफ। पबजी अगर आप खेल रहे हो अभी भी छुपके छुपके, या फिर you know खेलने के बारे में सोचते हो, रात को सपना आता है कि मैं पबजी खेल रहा हूँ मीरामार में, आहा, अब उस जगह पे एक गुड न्यूज़ आपके लिए है, क्योंकि PUBG India का एक नया ट्रेलर आने चला है 15 से 19 जनवरी के अंदर, जो एक काफ़ी अच्छा बात है, क्योंकि ये अल्टीमेटली कुछ प्रोग्रेस ही दिखा रहा है कि ट्रेलर आ रहा है, तो हो सकता है कि फौजी लॉन्च के कुछ ही दिन या हफ्ते के अंदर आपको PUBG India भी देखनो, देखने को मिल जाए, जो अच्छी बात है। लेकिन अभी भी इंडियन गवर्नमेंट की तरफ से अप्रूवल मिलने का कोई आपका न्यूज़ नहीं है। अब ये सिर्फ क्या ट्रेलर के बाद ट्रेलर आता रहेगा, गेम कब आएगा ये आप ही कमेंट्स में लिख दो कि आपको क्या लगता है। बस दोस्तों आज के लिए वीडियो इतना ही है, गला सूख गया है तो चलिए जाके थोड़ा मैं पानी पीता हूँ और आप चलिए डिनर विनर कीजिए। गुड नाइट, चलो बाय।